Hello friends, कैसे हैं आप सब। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। और अभी मेरे घर का सभी काम हो गया, जो सुबह का काम होता है ना, सब काम मैंने कर लिया है और नाश्ता हो गया है, सब लोग नहा लिए हैं। और अब मैं जा रही हूँ दोपहर का खाना बनाने। तो दोपहर के खाने में मैं आज बनाऊँगी लौकी की सब्ज़ी। लौकी को दाल में ही छौंक दूँगी, तो वैसी ही सब्ज़ी बनाऊँगी। और मेरे पास एक साग रखा हुआ है तो उसे भी मैं अभी बना लूँगी। तो बस यही है आ, मेरा आज का दोपहर का लंच यही रहेगा। और वीडियो आप लोगों को थोड़ी भी अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, और मेरे चैनल में न्यू होंगे आप तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और साइड में जो बेल आइकन का बटन होता है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं। तो फिर चलिए चलते हैं किचन में और बनाते हैं फिर दोपहर का खाना। तो ये मेरे पास लौकी रखी हुई है इतनी सी, तो मैं इसको आधा ही लूँगी, इसका आधा ही बनाऊँगी। तो चलिए फिर इसको कट कर लेते हैं हम। तो मैं इसको आधा कट कर लूँगी और आधे को बनाऊँगी, आधे को भी छोड़ दूँगी मैं, कुछ और भी काम आएगा वो। तो बस इसे छील लेते हैं अब। तो इसे मैं ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में काट लूँगी, क्योंकि इसे मुझे दाल में डालना है, इसलिए दाल में डाल के पकाना है। तो ऐसे काट लूँगी मैं बड़े बड़े टुकड़ों में। और ज़्यादा बड़े बीज नहीं है ना, तो इसके बीज मैं नहीं निकालूंगी। ये काट ली मैंने, और ये मैंने दाल धो के रखा हुआ है पहले से ही। तो बस अब इसमें मैं इसको डाल दूँगी। फिर इसे दो सीटी होने तक मैं गैस में चढ़ा दूंगी, ज़्यादा नहीं पकाना है मुझे क्योंकि लौकी गल जाएगी। और यहाँ पर मेरे पास साग था, उसे भी मैं साफ़ कर लूँगी, इसे भी मैं अभी बना लूँगी, क्योंकि अगर ये रखा रह जाएगा तो फिर इसे इसके पत्ते जो हैं मुरझा जाते हैं, तो इसलिए तुरंत बनाना सही रहता है। तो इसे भी मैं अभी बना लूँगी। और इसके साफ़ करते तक जो कुकर है वो दो सीटी सीटी सॉरी दे चुकी थी, तो बस इसे ही मैं छौंक लूँगी। और छौंकने के लिए जीरा, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च, बस यही सब डाल के मैं छौंक लगा लूँगी। और इसमें मैं सूखे मसाले डालूँगी, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर। और जब ये थोड़ा सा ये मिला लूँगी, इसको पक जाएगा, उसके बाद मैं टमाटर डाल दूँगी। और जैसे ही टमाटर थोड़ा सा पक जाएगा, अच्छे से गल जाएगा, तो इसमें मैं जो दाल थी कुकर की उसे मैं इसमें छौंक लगा दूँगी और दो उबाल आने तक ही पकाऊंगी। और हाँ, इसमें नमक भी मैं उसके बाद डाल दूँगी छौंकने के बाद।
तो बस दो उबाल आएगा और ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। और साथ साथ मैं साग भी बना ली थी। इसके बाद इसी के बाद मैं साग को भी बना ली थी और फिर मेरा लंच जो है वो तैयार हो चुका था। रोटी भी बना ली थी मैं अपने लिए और ये प्लेट मैंने अपने लिए लगा लिया है। बच्चे थोड़ी देर बाद खाएंगे इसलिए मैं अभी अपने लिए ही लगाई हूँ।
खाना बन के तैयार हो चुका है और ये है मेरा आज का खाना दोपहर का। तो अभी तो दो ही रोटी ली हूँ, अगर मुझे चावल की ज़रूरत होगी तो मैं बाद में देखूँगी, आ, लेकिन मुझे लगता है कि दो रोटी में अभी मेरा काम चल जाएगा। तो चलिए अभी हम लंच कर लेते हैं और फिर उसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ।
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
और खाना खाने के बाद मैंने थोड़ा आराम किया। उसके बाद ये अभी शाम का समय है और ये कपड़े सुबह मैंने धोए थे तो अब ये सूख चुके हैं, तो इसे अभी मैं तुरंत ही फ़ोल्ड करके उनको उनके जगह पर रख दूँगी। फिर अगर मैं सोचूंगी कि मैं बाद में फ़ोल्ड करूँगी तो फिर वो रखा रह जाता है, तो बस इसे तुरंत ही फ़ोल्ड करके उनके जगह पर रख दूँगी। और मेरे घर बहुत ज़्यादा जगह नहीं है। ये जो आपको ओपन अलमारी दिख रही है ना खुली हुई, जिसमें कपड़े दिख रहे हैं, बस उसी में मैं डेली यूज़ के कपड़े रखती हूँ। तो बस इसे मैं यहाँ रख दूँगी और फिर ये काम ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद मैं किचन में जाऊँगी अब।
अभी शाम हो गई है तो मैं अपने लिए बना लेती हूँ चाय, क्योंकि राहुल अभी नहीं है, नहीं आएंगे अभी, उनको थोड़ा टाइम लगेगा। तो अभी मैं सिर्फ अपने लिए ही बनाऊंगी चाय। मेरे को चाहिए दो चम्मच चीनी। मैंने कुछ सालों तक चाय पीना बिल्कुल भी बंद कर दिया था। कभी-कभी अगर किसी के घर हम गए और वो चाय, तो इस तरह से कभी-कभी ही पीती थी। लेकिन क्या हुआ कि जैसे ही शाम होती है ना, मुझे चाय पीने की मतलब इच्छा हो जाती है। थोड़ा-थोड़ा कम करना है मुझे चाय को, इसलिए बस मैं इतनी ही पीऊँगी।
तो यहाँ पर मेरे पास अरबी के कुछ पत्ते थे, तो इसे मैं अभी पतोड़े बना लूँगी अरबी के। तो यहाँ पर मैं ये दिखा रही हूँ कि ये पर्पल वाले सिराएँ दिख रही ना आपको, तो यही पत्ते सही रहते हैं पतोड़े बनाने के लिए। और जो ये ग्रीन वाली पत्ते इसके आते हैं ना, तो वो सब्जी के लिए सही रहता है। तो इसे अभी मैं कट कर लूँगी। तो आप लोग देखिएगा मैं इस तरह से कट करके बनाऊंगी। वैसे इसे दो तरह से बनाते हैं, एक तो पत्ते के ऊपर पत्ते रख के बनाते हैं बैटर डाल के, और या तो फिर इसे टुकड़ों में काट के बनाते हैं। तो मैं इसे टुकड़ों में कट करके ही बनाऊंगी आज। तो इस तरह से अगर हम कट करेंगे तो ये आसानी से कट हो जाते हैं। तो बस इसकी जो मोटी सिराएँ हैं, इसे हम इस तरह से निकाल देंगे और फिर इसके बाद इसे बारीक बारीक अच्छे से काट लेंगे। और जितना बारीक काटेंगे ना उतना ही ये अच्छा रहेगा बनने के लिए। तो बस इसे इसी तरह से काटने से ज़्यादा आसानी होती है। तो आप लोग देखिएगा कि ये मैं किस तरह से काट रही हूँ।
Through the wastelands,
और हाँ, आप सोच रहे होंगे ना चाय में तो मैंने दूध डाला ही नहीं, तो हम लोग काली चाय ही पीते हैं, शुरू से ही काली चाय ही पीते हैं, तो वही अच्छी लगती है हमें।
I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
तो ये कट गया है मेरा ये पत्ता, अरबी के पत्ते कट कर लिए हैं मैंने। अब इसमें मुझे डालना है थोड़ी सी अजवाइन और और इसे मुझे डालना है तिल, थोड़ी सी लाल मिर्च, और इसमें इसमें जाएगा थोड़ा सा गरम मसाला और हाफ कप हाफ कप ये है चावल का आटा, ये जाएगा। और इसमें जाएगा एक कप, पहले आधा डालूंगी मैं, एक कप मैंने यहाँ दिया है तो आधा मैं छोड़ दूंगी, अगर ज़रूरत है तो वो इसमें ऐड करूँगी। और ये है टमाटर की प्यूरी, ये मैं इसमें ऐड करूँगी, थोड़ा सा रखूँगी, ज़रूरत होगी तो फिर इसे मैं पूरा डाल दूँगी। और और अब इसमें जाएगा ये नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। इसे अब बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स कर लेती हूँ इसे, इसे पूरा डालना पड़ेगा।
अब इसे मैंने अच्छे से मिला लिया है, आप लोग देख सकते हैं। और थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के इसे इस तरह से रोल कीजिएगा, क्योंकि ये चिपकता है हाथ में, तो थोड़ा थोड़ा तेल लगाना सही रहता है। और मेरे पास पहले ही मैंने बताया था कि मेरे पास तो स्टीमर नहीं है, तो फिर मैं इसे इडली का जो सांचा होता है ना, उसे ही उस उसी से मैं इसे स्टीम करूँगी। तो यहाँ पर मैंने चार भाग कर लिया है, चार, क्योंकि एक लंबा तो मैं इसे रख नहीं पाऊँगी, तो बस इसे चार टुकड़ों में यहाँ पर गोल बना के थोड़ा सा जैसे भी शेप देना चाहें इसे, तो इस तरह से मैं बना के इडली के सांचे में रख के फिर इसे वही पंद्रह से बीस मिनट तक स्टीम कर लूँगी। और इस तरह से मैंने तैयार कर लिया है और बस यहाँ पर मैं पंद्रह बीस मिनट के लिए स्टीम कर लूँगी।
अभी ये तैयार हो चुका है और ठंडा भी हो चुका है और अच्छे से पक गया है। तो चलिए इसको कट करते हैं। इसे ठंडा होने के बाद ही काटेंगे तो ये सही से कटता है, अगर गरम-गरम काट लेंगे तो फिर ये उतना अच्छा नहीं कट पाता है, इसलिए अब चलिए कट करते हैं इसको।
इन सारे जो हमने पतौड़े बनाए हैं उसे आराम आराम से इस तरह से कट कर लेंगे। और यहाँ पर मैं ये बताना चाहती हूँ कि इसे ऐसे भी खाया जा सकता है, ऐसे भी खाने से बहुत अच्छा लगता है अगर इसे तेल में फ्राई ना करना चाहें तो, लेकिन हम यहाँ पर थोड़ा सैलो फ्राई कर लेंगे इसे। तो बस यहाँ दिशा आ गई है, तो उसको भी इस तरह से कुछ काम करना अच्छा लगता है किचन का, तो वही अभी फ्राई कर लेगी। तो यहाँ थोड़ा सा तेल और जीरा डाल के फिर ये सारे जो पतोड़े हैं इन्हें इस तरह से एक एक के बाद एक रख के और इन्हें अलट पलट के थोड़ा सा इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसके बाद ये रेडी हो जाएगा। तो देखिए ये दिशा अभी कर रही है, उसको बहुत इंटरेस्ट आता है इस तरह के कामों में।
तो देखिए ये यहाँ पे बनके तैयार हो चुका है हमारा अरबी के पत्ते के पतौवे, पतौड़े भी बोलते हैं, पतौवा भी बोलते हैं, जो भी आप बोलते हो। तो ये इस तरह से बनके तैयार हो चुका है और देखने में तो अच्छा लग रहा है, देखते हैं खाने में कैसा लगेगा। तो ये है, और यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। अगर पसंद आया होगा तो आप लोग जानते हैं क्या करना है। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी और अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good night, bye bye.